हाई फ्रेंड्स मैं हूँ निशा और वेलकम टू मैं चानल आज मैं आपके शाद सेयर करूंगी एक बहुत ही पॉपुलर बेंगॉली डेश जींगे अलुपुस्तो यह रेसिपी बहुत ही तेस्टी है एस वेल अस हेल्दी जींगे अलुपुस्तो एक बहुत ही लाइट बनाओंगी उसके लिए वीडियो को एंड तक देखिए अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को बनाने के लिए क्या-क्या इंग्रिडियंस चाहिए मैंने इहां पर सारे इंग्रिडियंस ले लिया है तो जींगे अलुपुस्तो ब मास्टर्ड वाइल, कलोंजी, ग्रीन चिली, रेड चिली पाउडर और सॉल्ट तो हमारे सारे इंग्रिडियंस रेडी है तो चलिए अभी देख लेते हैं कुकिंग प्रॉसेस अभी मैं कड़ाई में 3 टेबिल स्पून मास्टर्ड वाइल डालके इस ओईल को थोड़ा सा गरम कर लूँगी ओईल गरम होने के बाद मैं इसमें डालूँगी कलोंजी और ग्रीन चिली इसके बाद मैं डालूँगी आलू और इसको अच्छे से फ्राई कर लूँगी आलू को दो से तीन मिनिट तक फ्राई करना है अभी मैं इसमें डालूँगी तोड़ाई और जींगे तोड़ाई डालने के बाद मैं इन सब्जियों को अच्छे से फ्राई कर लूँगी एक मिनिट तक फिर मैं इसमें डालूँगी सॉल्ड, स्वाद अनुसर और डालूँगी रेड चिली पाउडर फिर इन सब्जियों को अच्छे से मिलाऊंगी और फिर इसको 2-3 मिनिट तक मैं फ्राई करूँगी अभी मैं इसमें डालूँगी पानी पानी डालके इसको बॉयल करने के लिए छोड़ूँगी हमें इसको धक के पकाना है 10 मिनिट तक 10 मिनिट बाद अभी मैं इसमें एड करूँगी पॉपी सीट पेस्ट फिर मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी अभी इसको धक के फिर से 2-3 मिनिट तक पकाऊंगी अभी यह हो चुका है अभी मैं गैस का फ्लेम बंद कर दूंगी नाव जींगे अलू पोस्तो इस रेडी टू सर्फ अपने देखा कितनी असानी से यह रेसीपी बन के त्यार है गर्मा गर्म राइस के साथ जींगे अलू पोस्तो खाने का मजा ही कुछ और है आप भी घर में बनाईए और अपनी फ्रेंड्स अन फैमिली को खिलाईए और मुझे कमेंट करके बताईए कैसी बनी है अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए उससे मेरे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे त्हांक्स एर वाचिए इस वीडियो